I'm not a financial advisor. Nothing in this video should be considered financial advice. Crypto market are speculative and highly volatile and you can lose everything you invest.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अर्निंग पॉइंट यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के video में हम लोग बात करेंगे आज के Crypto market अपडेट के बारे में। इसके साथ ही आज का एनालिसिस करेंगे कि यहाँ से मार्केट जो है ऊपर जाएगा, मतलब कि अप ट्रेंड में जाने वाला है या डाउन ट्रेंड में जाने वाला है, क्योंकि पिछले एक दो दिनों से बात किया जाए तो मार्केट जो है काफ़ी ज़्यादा ऊपर की ओर देखने को मिला था। लेकिन अगर कल की बात किया जाए तो कल से जो है डाउन ट्रेंड में आते हुए दिख रहा है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग कॉइन मार्केट कैप पे मेजर कॉइन जो है उसके प्राइस को देखेंगे। तो यहाँ पे आप देखोगे दोस्तों, तो यहाँ पे अगर bitcoin की बात किया जाए तो bitcoin में यहाँ 24 आवर में काफी ज्यादा यहाँ पे डाउन ट्रेंड देखने को मिला है। ऐसे ही आप इथेरियम की बात करोगे तो यहाँ पर भी करीब करीब आपको सेम डिक्रीमेंट देखने को मिला है। और यहाँ पे अगर बीएनबी की बात किया जाए तो बीएनबी में भी आपको यहाँ पे नीचे की तरफ प्राइस आते हुए दिखा है। ऐसे ही आपको यहाँ पे एसआरपी में भी और यहाँ पे dogecoin जो कि काफी ज्यादा पॉपुलर हुआ था पिछले दो तीन दिनों में, दो सप्ताह की बात किया जाए तो यहाँ पे ये 116% जो है पंप हुआ था दोस्तों। यहाँ पर dogecoin में भी आपको डिक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। तो यहाँ से करीब करीब मार्केट जो है डाउन ट्रेंड की ओर जा रहा है। तो हम लोग यहाँ पे इसका ही एनालिसिस करने वाले हैं। तो यहाँ पे हम लोग चलते हैं सबसे पहले बीटीसी के चार्ट पे और वहां पे देखेंगे कि न्यू रेजिस्टेंस क्या बनने वाला है और यहाँ से सपोर्ट क्या होने वाला है दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने वन डे का ग्राफ ओपन किया है बीटीसी का। तो यहाँ पे आप देखोगे तो अभी जो मार्केट का प्राइस है फिलहाल यहाँ पे आपको शो कर रहा है। यहाँ पे ये मार्केट अभी चल रहा है जो कि उन्नीस हज़ार सात सौ बानवे के आसपास अभी आपको यहाँ पे शो कर रहा है। और ये जो मार्केट है और भी नीचे गया है, क्योंकि इसका अगर इस कैंडल का वीक को देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा नीचे की तरफ आया था। तो यहाँ पे अभी एक मेजर सपोर्ट बनते हुए दिख रहा है जो कि उन्नीस हज़ार साठ का आपको यहाँ पे शो कर रहा है। मैंने यहाँ पे ड्रा करके रखा है क्योंकि यहाँ पे जो है मार्केट काफ़ी ज़्यादा सर्वाइव किया है। यहाँ पे आप देखोगे तो मार्केट इसी ट्रेंड लाइन पे ये चल रहा है। और यहाँ पे अगर इसकी रेजिस्टेंस लेवल की बात किया जाए तो आपको बीस हज़ार दो सौ उनचालीस का शो कर रहा है, जो कि मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है। इसे ये ब्रेक किया है तो मार्केट हो सकता है कि यहाँ तक जाए। तो जो लोग लॉन्ग का पोजीशन लेना चाहते हैं उसे अभी वेट करना है, क्योंकि अभी मार्केट जो है हो सकता है यहाँ तक पहुंचे। और अगर ये नीचे की तरफ और भी जाएगा, इसे ये ब्रेक करता है इस सपोर्ट को, तो मार्केट का स्थिति जो है बहुत ज़्यादा खराब होने वाला है। तो आप लोग थोड़ा वेट कीजिए। अगर आपको शॉर्ट में पैसे कमाना है तो आप यहाँ से कमा सकते हैं। यहाँ से आप अभी भी शॉर्ट लीजिएगा तो कुछ ना कुछ आपको यहाँ से प्रॉफिट देखने को मिलेगा। और अगर मेजर रेजिस्टेंस लेवल की बात किया जाए तो आपको इक्कीस हजार पाँच 524 का शो कर रहा है। यहाँ पे अगर इसे ये ब्रेक करता है उसके बाद ही मार्केट जो है 24,400 के आसपास जाने वाला है। तो अभी आपको थोड़ा वेट कर लेना है। अभी यहाँ पे लॉन्ग का कोई पोजीशन नहीं बन रहा है, अभी डाउन ट्रेंड में ही मार्केट देखने को मिलेगा, ये मेरा उम्मीद है। लेकिन अगर बीच में कोई स्पेशल न्यूज आता है क्रिप्टो करेंसी के लिए, bitcoin के लिए, तो हो सकता है कि मार्केट यहाँ से भी इंप्रूव कर जाए और ऊपर की ओर जाए। लेकिन अभी जो है इस ट्रेंड लाइन को ये फॉलो कर रहा है दोस्तों, तो यहाँ से कहना मुश्किल है। अभी जो है मेरे अनुसार मार्केट नीचे की तरफ ही जाएगा, तो आप लोग लॉन्ग के पोजीशन लेने से बचें। इसके बाद हम लोग बात करते हैं कुछ न्यू न्यूज के बारे में। तो यहाँ पे मैं आपको ले चलता हूँ bitcoin पे। यहाँ पे आप देखोगे तो कुछ न्यू न्यूज आपको यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देखोगे तो ब्राजील का जो सेंट्रल बैंक है उन्होंने अपना जो क्रिप्टो करेंसी लॉन्च किया था, कहने का मतलब डिजिटल करेंसी लॉन्च किया था, उसे ये टेस्ट कर रहे हैं पायलट के रूप में। आपको यहाँ पे शो कर रहा होगा, ये लिखा हुआ है। तो आप लोग सोच सकते हैं कि ब्राजील जैसा देश भी अब डिजिटल करेंसी को उपयोग करने वाला है और उनका ये अपना करेंसी आने वाला है। जैसे कि आपको इंडियन गवर्नमेंट के तरफ से भी सुनने को मिला था कि इंडिया का अपना डिजिटल करेंसी होगा, ऐसे ही ब्राजील ने ये लॉन्च कर दिया है और इसकी टेस्टिंग जारी है। इसके बाद हम लोग अगर बात करते हैं dogecoin की, जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ है पिछले कुछ दिनों में अपने प्राइस इंक्रीमेंट के कारण। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि ये 116% जो है दो सप्ताह में ये इंक्रीज हुआ है, लेकिन इसका भी प्राइस जो है अभी थोड़ा नीचे आ गया है, क्योंकि बीटीसी जो कि मेजर कॉइन है उसका मूवमेंट डाउन ट्रेंड में चल रहा है। तो यहाँ भी आपको थोड़ा बहुत डिक्रीमेंट देखने को मिला है। अगर इसकी प्राइस की बात किया जाए तो आपको यहाँ पे शो कर रहा होगा, ये यहाँ तक पहुँचा था जो कि 0.1360 डॉलर के आसपास ये है। अभी इसका तत्काल प्राइस जो है 0.1279 डॉलर के आसपास ये चल रहा है। तो आप लोग को थोड़ा वेट करना है, अभी मार्केट आपको फंसा सकता है। मतलब अगर आप इसमें निवेश करते हो तो हो सकता है कि फ्यूचर ट्रेडिंग में आपको लॉस हो जाए। तो अभी स्पॉट ट्रेडिंग करना बिल्कुल अच्छा रहेगा, क्योंकि अगर dogecoin की भी बात किया जाए तो लोगों का एनालिसिस है कि ये इस साल के अंत तक एक डॉलर तक जा सकता है, लेकिन ये कहना अभी मुश्किल है, अभी प्राइस काफी ज्यादा नीचे की तरफ है दोस्तों। इसके बाद कुछ और न्यूज को हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे एक और न्यूज है जो कि फाउंड्री एकेडमी की तरफ से एक लॉन्च किया गया है ट्रेनिंग प्रोग्राम, जहाँ पे बीटीसी माइनिंग के बारे में आपको नॉलेज दिया जाएगा, कैसे बीटीसी माइनिंग होता है। तो यहाँ से भी एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिलेगा, क्योंकि जितना ज़्यादा माइनिंग होगा बीटीसी में उतना ही ज़्यादा क्रिप्टो करेंसी का जो प्रचलन है वो ज़्यादा होगा, लोगों के पास ज़्यादा पहुँचेगा और अगर जैसे ही इसका डिमांड ज़्यादा होगा इसके प्राइस में भी इंक्रीमेंट आपको देखने को मिलेगा। तो कुल मिलाकर अगर बात किया जाए तो अभी के मार्केट का सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, अभी डाउन ट्रेंड में है, तो आप लोग को वेट करना है। और आप लोग मेरे Telegram चैनल को भी जरूर ज्वाइन कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि वहाँ पे मैं क्रिप्टो करेंसी से रिलेटेड जितने भी लेटेस्ट अपडेट होता है वहाँ पे देते रहता हूँ। साथ ही वहाँ पे चार्ट एनालिसिस वगैरह भी डालता रहता हूँ। और अगर बात किया जाए फ्यूचर ट्रेडिंग के लिए सिग्नल, वो भी मैं बिल्कुल फ्री में वहाँ पे प्रोवाइड करवाता हूँ। यहाँ पे देखोगे dogecoin के बारे में मैंने बताया था, वहाँ से लोगों को 121% यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है। ऐसे ही यहाँ पे 29% यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है। तो आप लोग भी फ्री में वहाँ से पैसे कमा सकते हैं। आप लोग जरूर उसे ज्वाइन कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो अब मिलते हैं आपसे अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद।